हेलो एब्रीवन वेल्कम बैक तो माई चैनल आज मैं इस वीडियो में डार्ट वाले सूट की कटिंग एंड स्चिचिंग करूंगी जिसके लिए मैंने मेन फैब्रिक दो मीटर लिया है और इसी के साथ मैंने दो मीटर अस्थर भी लिया हुआ है यह देखिए यह मेरा दो मीटर है और यह हमारे अस्थर की चोड़ाई है और चोड़ाई वाली साइट से मैंने से सिंगल फोल्ड में इस तरीके से रखा है देखिए और यह हमें उतना फोल्ड करना है जितना भी हमारा राउंड हीप होगा उसका वन फोल्ड करेंगे और वन फोल्ड करके उसमें डे 11 इंच मैंने इसे फोल्ड किया है अब यहां से हम अपनी कुर्ती का फुल लेंध के लिए निशान लगाएंगे तो मेरे मिजरमेंट में कुर्ती की फुल लेंध है 39 इंच 39 में में 1 इंच प्लेस करूँगी नीचे फॉल्ड करने के लिए तो आएगा 40 इंच 40 पे मैं निशान लगा लोगी यहां पे हम शोल्डर के लिए निशान लगाएंगे मेरे मिजर्मेंट में शोल्डर है 12 इंच तो 12 का हम हाफ करेंगे तो आएगा 6 इंच तो यहां पे में 6 पे निशान लगाऊंगी और यहां से नीचे हम आम होल के लिए निशान लगाएंगे तो मेरे मिजर्मे में आम हुल है 7 इंच तो यहां पे मैं 7 पे निशान लगाऊंगी और इसके बाद हम इस लाइन को सीधा उपर जोइन कर लेंगे अब यहां पे हम राउंड बर्स के लिए निशान लगाएंगे तो मेरे मिजर्मेंट में राउंड बर्स है 32 इंच 32 का वन फोट किया तो आया 8 तो यहां पे हम 8 पे निशान लगाएंगे अब यहां से नीचे हम अपने वेस्ट लेंथ के लिए निशान लगाएंगे तो मेरे मिजर्मेंट में वेस्ट लेंथ है 14 इंच अब यहां पे हम अपने राउंड वेस्ट के लिए निशान लगाएंगे तो मेरे मिजर्मेंट में राउंड बेस्ट है 26 इंच 26 का वनफोर्ट किया तो आया 6.5 इंच और यहां पर हम एक इंच प्लेस कर दिंगे उसमें तो मैंने यहां पर 7.5 पर निशान लगा है क्योंकि यहां पर हमारी एक डाट आएगी अब यहां से हम 21 पर निशान लगाएंगे देखे इस तरीके से और यहां पर हम अपनी राउंड हिप ले लेंगे तो मेरे मिजर्मेंट में राउंड हिप है 36 इंच 36 का मैंने वनफोर्ट किया तो आया 9 इंच और 9 पर हम यहां पर निशान लगा लेंगे अब हम इन सारे पॉइंट्स को जोइन कर लेंगे देखे इस तरीके से यह हमारी राउ अब जितना निशान उतना ही लगा। उतना ही हम अपने बॉटम पाइब लगायेंगे देखे यहाँ पर हमने नाइन पे निशान लगाये था तो नीचे भी नायन पे निशान लगाएंगे और इसे हम सीरी लाइन से ड्रोड़ कर देखे। कि देखे इस तरीके से हैं अब हम यहां से मार्जन के लिए निशान लगाएंगे तो यहाँ पे में ऐड़ इंच का मार्जन दूँगी देखे इस तरीके से और इसे हम मिला लेंगे अब यहां पे राउंड वेस्ट वाली लाइन में यहां पे हम डाट के लिए निशान लगाएंगे तो यहां पे मैं तीन पे निशान लगाऊंगी और यहां से उपर मैं निशान लगाऊंगी साड़े तीन पे यहां से नीचे भी हम साड़े तीन पे ही एक निशान लगाएंगे डाट के लिए और इन डाट को हम मिला लेंगे देखे हमने इसमें एक इंच एक्स्टर लिया था तो हम यहां पे हाफ इंच दोनों साइट से मार्क कर लेंगे से हाफ आफ इंच कर निशान लगाके हम इसे ओपन लाइन से जॉइन कर देंगे देखे इस तरीके से अब यहां पर मैं आम ओल के लिए शेम दूंगी सबसे पहले हम बैक आम ओल के ले Wen तो हम इस लाइन को ना अपलेंगे और मिट्वाइंट के लगाने पहला. सब्सक्राइब के लिए देखेस्ध के लिए दिखोंगे यहाँ सब्सक्राइब की। घब एक लिए दोff day 이इव के लिए लिए दो सब्सक्राइब के लिए दाख़। दोज़ेंगे ऍवे इच विर्थ निशार लगाऊंगी जो कि 3 इंच पे में लगाऊंगी और यहां से यिक मै फ्रेंट के लुगी 6 देखे इस तरीके से 6 इंच पे निशान लगाऊंगी और यहां से तीन पे निशान लगा के एक बॉक्स बना लिए देखे इस तरीके से अब मैं यहां से अपने बैक नेक के लिए निशान लगाऊंगी जो कि मैं डीप रखोंगी तो मैं यहां पे 7 पे निशान लगाऊंगी देखे इस तरीके से और 7 का भी एक box बना के इस पर हम round shape दे देंगे दोनों neck के लिए मैं round shape दोनों के लिए देखे इस तरीके से अब मैं इसे cut कर लूंगी देखे इस तरीके से अब यह जो हमारा front का neck है पहले हम इसे cut कर लिए देखे इस तरीके से यहां से हम half inch नीचे deep नहीं गए थे वह भी मैं हाँ से चले जाओंगे और इसमें हम half inch का margin भी दे दिंगे और यहां से मैं पहले back arm hole को cut करूंगी देखे इस हमने cut कर लिया है और अब हम इसे trace कर लिए यह हमारा इसमें back arm hole cut हो गया है और front का हमने neck cut किया है और back का neck हम उसमें trace कर लिए यह देखे इस तरीके से इसे पूरा trace कर दिंगे और इसे अब हम cut कर लिए अब हम sleeves के लिए निशान लगाएंगे देखे हमने कपड़े को एक fold में इस तरीके से रखाया है अब हम अपनी यहां से full length ले लेंगे तो मेरे measurement में full length है 17 इंच तो मैं 1 इंच extra लोंगी नीचे से fold कर लिए तो 18 पे मैं एक निशान लगाया है और यहां से मैं 5 पे निशान लगाऊंगी और यहां से मैं 8 पे निशान लगाऊंगी कि इस तरीके से और यहां से नीचे मैं 3 पे एक निशान लगाऊंगी और इस निशान को हम यहां पे इस तरीके से line खीच लेंगे यहां पे यहां पे हम इसे नाप लेंगे कि कितना रहा है और इसके तीन पार्ट में इसको divide कर लेंगे इसके बार हम यहां पर अपने आमोल की शेव दे देंगे फ्रेंट और बैक दोनों आमोल की शेव देने के बार इसे हम कट कर लेंगे यह देखिए अब हमने इसे कट कर लिया है और फ्रेंट के लिए जो हमारा डीप होता है उसे भी हम कट कर लेंगे यह देखिए इस तरीके स के ऑपने की अपने裡面मेन फैब्रिक को अर असतर को दोनों को साथ 18 कर लिंगे चारों उरसे में अश्चाएप लगा दिने और बैक और 15 दोनों पार्ट में कर देख की इसमें इसे 3 अफराइल लगा दी है अब इसके गले में पाइपिंग करने के लिए मैंने बास पे एक blue color की पट्टी कट की हुई है यह देखे इस तरीके की और इसे हम एक fold इस तरीके से करेंगे और इस पे हम side से सिलाय लगा दिनगे फे इस तरीके से अब हम अपनी कूर्ती की right side में इस पट्टी को इस तरीके से रखेंगे देखे और इस पे हम एक सिलाई लगा देंगे अभी देखे इस पे सिलाई लगाने के बाद इसमें हम इस तरीके से कट लगाएंगे यह देखे इस तरीके से और अब हम इसे रॉंग साइट की और को फूल कर लेंगे यह देखे इस तरीके से हमने इसे थोड़ा थोड़ा अंदर को फूल किया है यह देखे इसमें हमने सिलाई लगा दिया है फूल करके अंदर को और रॉंग साइट की और हम इसमें हैमिंग कर लिंगे यह देखे इसी तरीके से मैंने बैक पार्ट में भी पाइपिंग कर दिया है अब जो हमारी सूट में डार्ट है इस डार्ट को हम डाक कर लिंगे और दूसरी साइड भी हम इसे ट्रेस कर लिंगे यह देखिए इस तरीके से अब डाट देने के लिए जो हमने बीच में एक लाइन कीची है इस लाइन को हम इस तरीके से पकड़के इसमें हम इस तरीके से इसमें एक सिलाय लगाएंगे यह देखिए दोनों में हमने इसी तरीके की सिलाय लगा दी है और बैक वाले पार्ट में भी हमने इसी तरीके से ड इसके मैंने शोल्डर एटेच कर दिया है और अब मैं इसमें साइट की फिटिंग के निशान लगा के इसमें भी एक सिरह लगा दूंगी अब जो हमारी सूट की साइड है यहां पे भी हम पाइपिंग करेंगे उसके लिए जो हमारी रॉंग साइड है हम रॉंग साइड से अपनी पटी को एकल करके रखेंगे देखें मैं आपको दिखाती हूँ इस तरीके से रॉंग साइट के और हम अपनी पत्ती को एक फोल करके इस पे एक सिलाय लगा दिए देखें बिल्कुल कॉर्नर पे इसे हम इस तरीके से रखेंगे और यहां पे एक सिलाय लगा दिए यह देखें इस पे मैंने सिलाय लगा दिये फ्रेंट और बैक दोनों हमें जितना भी अंदर को फोल करना है उतने पे हम निशान लगाएंगे नीचे भी कि देखिए 1.5 इंच पे में हां से निशान लगाऊंगी और इन पॉइंट्स को में जॉइन कर लूँगी देखिए इस तरीके से यह पे एक लाइन में खीश लूँगी यह निशान जो हमने लगाया है यह कुर्ती की राइट साइट पे लगाया है तो हम यह राइट साइट पे निशान लगाएंगे और जो हमने साइट से पट्टी लगाई थी इस पट्टी को हम इस तरीके से उपन कर लेंगे और उसके बाद हम इसे एक फोल्ड ऐसे करेंगे और एक फोल्ड हम इसे ऐसे और कर लेंगे जो हमने लाइन ड्रॉ करी थी हम उसके उपर ही अपनी पट्टी को रखेंगे और जितनी भी हमें पाइपिंग बाहर को निकालनी है ने पे हम निकालेंगे और इस पे हम एक सिलाई रख दिने देखे इस तरीके से इस तरीके से फोल करके उपर से हम इसमें सिलाई रख दिने ये देखे इस तरीके से इस पे हमने पाइपिंग लगा दिया है देखे और जो हमारी रॉंग साइड है यहाँ पे हम इसमें तुर्पन कर लेंगे दोनों साइड से देखे हमने इस पे पाइपिंग लगा दिया है और रॉंग साइड को जो हमने फोल्ड किया है उसमें हम हैमिंग कर लेंगे और देखे़ें अब क्यूंसे सीजेए प्रताइप सब्सक्राइब से दब्लाइब दोसे फटाइबaltra लिए अब